खूशी बुटेक स्पेशल में आपका स्वागता है इस वीडियो में आपको बताऊंगे कि सलवार क्यों गुम जाती है और किस तरीके से गुम जाती है कैसे इसे ठीक करने होती है तो इस वीडियो में आपको पूरा डीटेल से बताने वाली हूँ वीडियो को एक लाइक जरूर से कर लेना है और सिलाइ कोर्स लेना है या सिलाइ के पैटर्न आपको लेने है तो इस नंबर से कॉल करके आप चानकारी ले सकते हैं तो देखिए यह सलवार मैंने बनाई है 18 इंच हीप के लिए और इसकी लेंथ हमें रखने है तो सलवार की जो लेंथ है दो चेक कर लेंगे इसमें 1 इंच सलवार की लेंथ जादा बन गई है यानि जितनी हमें लेंथ चाहिए उससे 1 इंच एक्ट्रा हो गई है तो ये सलवार गूम जाती है इस अलवार में मैंने चुनट बहुत अच्छे से लगाई है आप देख सकते हैं कि बराबर बराबर मैंने दोनों हिसों में चुनट लगाई है और यहाँ पीछे की साइड भी चुनट नहीं आ रही है एक इंच यहाँ पर कपड़ा एक्स्ट्रा है आधे बैल्ट से कम में मैं चुनट लगाई है तो इसका कारण में आपको बता देती हूं कि और इसका सेल्योसिन में मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाली हूं तो देखिए एक इंच इसकी लेंथ एक्स्ट्रा हो गई है जितनी हमें लंबाई रखनी है उससे एक इंच सल्वार की लंबाई एक् क्योंकि इसमें प्लेट तो हमने बहुत अच्छे से लगाई है यहां पे जिस लाइन पे हमें प्रेस करना होता है इस लाइन पे बहुत अच्छे से प्लेट लगी हुई है यहां पे बड़ी प्लेट भी हमने लगाई है लेकिन लेंथ जादा होने के कारण यह सलवार घूम ज फ्रेस वाली लाइन को यहाँ पर दबा देंगे ऐसे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे तो आए मैं आपको मसीन पर सिलाई लगा कर बताती हम और फिर सल्वार हमारे नहीं घूमेंगी क्यों subscription और यहाँ अल्युद में झाल झाल अंदर की साइड भी घुम सकती है और बाहर की साइड भी घुम सकती है लेकिन एक बात माँ को बता दूँ कि अगर सलवार की जो चुनट है ये आधे बैल्ट से बाहर की साइड जाएगी इस साइड जाएगी जैसे कि यहां तक हमारा आधा बैल्ट है और ये जो चुनट है यहां तक आएगी तो भी आपकी सलवार घुम जाएगी वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब जुरूर से कर लीजिएगा मैं मिलती है आप से अगले वीडियो में